Hey guys, welcome back. आज एक नई सीरीज़ की शुरुआत करने जा रहे हैं जिसके अंदर कुछ चार पांच वीडियोस बनाएंगे हम लोग। प्रपोजल बनाना, समझना, एनालाइज करना मैंने आपको सिखा दिया। तो जब प्रपोजल की फाइनलाइजेशन करते समय हम कंडीशनें लगानी होती हैं हमने, जो कंडीशनें हमारी सैंक्शन लेटर का भी पार्ट बनती हैं, जो हमारे बैंक की रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स को भी कंप्लाई करने के लिए ज़रूरी है और हमारे बोरोवर की प्रॉपर मॉनिटरिंग करने के लिए भी ज़रूरी है। तो कौन कौन सी कंडीशंस हमें फैसिलिटी वाइज या फैसिलिटी से हटके कुछ जनरल कंडीशंस होती हैं जो हमें हमारे प्रपोजल में हमेशा लगानी ही चाहिए, तो उनके बारे में मैं वीडियोस बनाऊंगा, सीरीज बनाऊंगा। तो आज की जो वीडियो है वो फोकस करेगी तीन फैसिलिटीज़ के ऊपर, CC, cash credit, overdraft and dropline overdraft के ऊपर। तो इन तीनों फैसिलिटियों की स्पेसिफिक कंडीशनें मैं डिस्कस करूंगा कि कौन कौन सी फैसिलिटी में कौन कौन सी स्पेसिफिक कंडीशंस आपको लगानी ही लगानी है, मिस आउट नहीं करनी है। तो सबसे पहले कंडीशन है कि मंथली या quarterly stock statement. Stock statement आपके बैंक की इंटरनल चॉइस हो सकती है कि छोटे लोन्स में वो क्वार्टरली लेना चाहता है या वो मंथली लेना चाहता है, वो आप देख लीजिएगा इंटरनली। तो मंथली या quarterly stock statement to be submitted by the borrower before dash day of the month. तो आपको ये डिसाइड करना है कि बोरोवर अपनी स्टॉक स्टेटमेंट कितनी तारीख तक जमा कराए, पांच तारीख तक जमा कराए, सेवन्थ तक जमा कराए, टेंथ ऑफ द मंथ तक जमा कराए या फिफ्टींथ ऑफ द मंथ तक जमा कराए। ये आपको चॉइस करना है, ये आपको डिसीजन लेना है अपनी इंटरनल पॉलिसी के हिसाब से। ये कंडीशन Cash Credit में आपको लगानी ही लगानी है, overdraft में ये कंडीशन नहीं लगेगी और Dropline Overdraft में ये कंडीशन नहीं लगेगी। अगर आपको इन तीनों फैसिलिटीज का डिफरेंस नहीं पता तो इस वीडियो के एंड में आपको इस इन तीनों फैसिलिटीज के डिफरेंस का एक वीडियो मैंने बनाया हुआ है, वो फ्लैश हो जाएगा, आप प्लीज उसको जरूर देख लें। Stock audit, stock audit to be conducted once in every financial year. या तो आप साल में एक बार करा सकते हैं या छह महीने में एक बार करा सकते हैं या क्वार्टरली एक बार करा सकते हैं। ये कंडीशन आप स्टिपुलेट करेंगे अपनी इंटरनल पॉलिसी के हिसाब से। और स्टॉक ऑडिट रिपोर्ट आपकी पॉजिटिव होनी चाहिए, उसमें कुछ नेगेटिव कमेंट्स नहीं होने चाहिए। तो ये कंडीशन आप Cash Credit फैसिलिटी में लगाएंगे, overdraft में आपको लगाने की जरूरत नहीं है और Dropline Overdraft फैसिलिटी में ये कंडीशन लगाने की आपको जरूरत नहीं है। ये कंडीशन बड़ी इंपॉर्टेंट है जो आप अक्सर मिक्स, मिस कर जाते हैं लगानी, कि ड्राइंग पावर जो हम डीपी बनाएंगे, drawing power shall not be allowed on group concern debtors. जो ग्रुप कंसर्न्स के डेटर्स हैं अपने बोरोवर के, जो सिस्टर कंसर्न्स हैं, उनके डेटर्स के ऊपर ड्राइंग पावर नहीं अलाउड की जाएगी। और उन फर्म्स के नाम यहां पे मेंशन करने हैं कि जिन जिन फर्म, जो जो फर्म्स उसकी ग्रुप फर्म्स आपने आइडेंटिफाई की हैं, इन इन फर्म्स के डेटर्स पे ड्राइंग पावर क्लाइंट को अलाउ नहीं की जाएगी। ये कंडीशन क्योंकि ड्राइंग पावर सीसी में ही एप्लीकेबल होती है तो overdraft और Dropline Overdraft में ये कंडीशन नहीं आएगी।
Then utilization of other running working capital facilities, कोई और हमारी लिमिट के अलावा कोई और working capital फैसिलिटी उसकी चल रही हो, for example letter of credit bill discounting चल रहा है, पैकिंग क्रेडिट चल रहा है, आ, कोई बायर्स क्रेडिट फैसिलिटी चल रही है, चैनल फाइनेंस लिमिट चल रही है, इन्वेंट्री फंडिंग चल रही है, तो उन लिमिट्स की यूटिलाइजेशन हमारी सीसी की ड्राइंग पावर में से लेस हो जाएगी, डिडक्ट हो जाएगी, और जो बैलेंस बचेगा वही हमारी सीसी की ड्राइंग पावर होगी। ये कंडीशन आपको इनकॉर्पोरेट करनी ही करनी है, इसको मिस आउट मत कीजिएगा। और इसके साथ आप एक जनरल लाइन भी डाल दीजिएगा कि और एनी अदर फैसिलिटी और any other working capital facility. कई बार ऐसे होता है ना कि इन्वेंट्री फंडिंग आज की डेट में उसकी नहीं चल रही, आपने इन्वेंट्री फंडिंग यहाँ पे नहीं डाला, राइट, बाद में उसने आपसे लोन लेने के बाद दो महीने बाद इन्वेंट्री फंडिंग ले ली, तो उसमें लिख दीजिएगा कि any other working capital facility, working capital facility availed और to be availed by the client, या उसने अवेल कर ली है या अवेल करने वाला है, उसकी यूटिलाइजेशन भी सीसी की ड्राइंग पावर में से लेस हो जाएगी। तो अगेन ड्राइंग पावर overdraft और ड्रॉप लाइन overdraft में एप्लीकेबल नहीं है, तो ये कंडीशन यहाँ पे नहीं आएगी। तो ये कंडीशन आपकी सैंक्शन लेटर का पार्ट पड़ेंग, बनेगी और बोरोवर को ये एक्सेप्ट करनी पड़ेगी, तभी उसके नोटिस में जाएगा ना, तभी ये बाइंडिंग होगी कंडीशन उसके ऊपर। नेक्स्ट, ड्राइंग पावर कंप्यूट कैसे करेंगे, उसके ऊपर 25% मार्जिन लगाएंगे। मार्जिन की आपकी चॉइस हो सकती है इंटरनल पॉलिसी के हिसाब से, 25 लेना है, 40 लेना है, स्टॉक के ऊपर डिफरेंट लेना है, डेटर्स के ऊपर डिफरेंस डिफरेंट लेना है, एंड अगेन स्टॉक के ऊपर 180 डेज रखने हैं या 270 डेज रखने हैं या 90 डेज रखने हैं, जितने भी। डेटर्स के ऊपर अगेन 90 रखने हैं, 60 रखने हैं, 120 रखने हैं, 150 रखने हैं, 180 रखने हैं, वो आपकी इंटरनल पॉलिसी है। ये मैंने जस्ट स्टैंडर्ड लिखा है कि इस तरह से ड्राइंग पावर की कंडीशन को लिखा जाएगा, राइट। तो ड्राइंग पावर इनमें इनमें एप्लीकेबल नहीं है तो यहां लिखने की जरूरत नहीं है। देन क्लाइंट अंडरटेकिंग देगा that the funds you proposed shall be used only for the working capital purpose in business. मैं ड्रॉप लाइन overdraft अज्यूम कर रहा हूं कि वो working capital पर्पस के लिए ले रहा है, तो हम इसमें से इस इस तरीके से क्लाइंट से अंडरटेकिंग ले रहे हैं कि भाई तू पैसा डाइवर्ट नहीं करेगा, बिजनेस से बाहर नहीं निकालेगा, और working capital के अलावा यानी कि शॉर्ट टर्म के अलावा, क्योंकि ये सारा शॉर्ट टर्म फंड्स हैं, राइट। ऑल्दो डीएलओडी के ऊपर डिबेट है, कई इसको शॉर्ट टर्म मानते हैं, कई इसको लॉन्ग टर्म मानते हैं, कई इसको मिक्स तरीके से ट्रीट करते हैं, बट ऑल्दो मैं क्योंकि drop line overdraft working capital purpose के लिए मैं अज्यूम कर रहा हूं, तो मैं इसको in the line of that assume लेके चलूंगा कि working capital पर्पस ही है। तो फंड्स working capital पर्पस के लिए यूज होंगे और उसके अलावा किसी और पर्पस के लिए यूज नहीं होंगे। इसके लिए भी ये एप्लीकेबल है और इसके लिए भी ये एप्लीकेबल है। हालांकि ड्रॉप लाइन overdraft में थोड़ा सा ये पॉइंट डिबेटेबल रहता है, क्योंकि ये कई लोग इसको शॉर्ट टर्म फंड्स भी मानते हैं, कई लोग इसको लॉन्ग टर्म भी मानते हैं।
Then overall funding to the borrower, जो बोरोवर कुल पैसा जो मार्केट से उठा सकता है वो अपने मैक्सिमम परमिसिबल बैंक फाइनेंस जितना आपने कंप्यूट किया होगा, मैक्सिमम परमिसिबल बैंक फाइनेंस, चाहे वो टर्नओवर मेथड से लाया हो, चाहे वो एमपीबीएफ वन से, चाहे वो एमपीबीएफ टू से, तो जो आपका टोटल एलिजिबिलिटी बैठता होगा एमपीबीएफ के हिसाब से, उससे ज्यादा एक्सीड नहीं करेगा। इससे हम बोरोवर को बाइंड करना चाहते हैं कि वो और फैसिलिटीज ना ले अनलेस अनटिल उसका एमपीबीएफ ना बनता हो, राइट। तो ये फैसिलिटी यहाँ पे भी लगेगी, यहाँ पे भी लगेगी, यहाँ पे अगेन डिबेटेबल है, बट क्योंकि मैं प्रेज्यूम कर रहा हूँ कि ये working capital पर्पज है और इसको शॉर्ट टर्म मान रहा हूँ, तो यहाँ पे ये फैसिलिटी में इस कंडीशन को मैं इनकॉर्पोरेट करूंगा। देन हम कंडीशन लगाएंगे बोरोवर को कि आपको सेवन डेज के अंदर अंदर जब चार्ज हो जाएगा इंटरेस्ट तो उसकी सर्विसिंग करनी ही करनी है, तो overdraft में भी लगेगी, Dropline Overdraft में भी ये सिमिलर कंडीशन लगेगी। उसके बाद हम क्लाइंट से अंडरटेकिंग लेंगे कि जो भी चर्निंग उसकी बिजनेस की जो क्रेडिट सबमिशंस है, जो डेटर्स की रिलेशन है, वो हमारे अकाउंट में, हमारे लिमिट अकाउंट में रूट होंगी विद इन 90 डेज, 60 डेज, जो भी आप टाइमलाइन लगाना चाहें वो टाइमलाइन लगा सकते हैं। ये टाइमलाइन कब आएगी? जब आपका फ्रेश ऑन बोर्ड हो रहा है केस, जब वो बैंकिंग एग्जिस्टिंग बैंक के पास कर रहा है, राइट, तो उसको फिर टाइम चाहिए होगा ना अपना अकाउंट चेंज कराने का सब पार्टियों के पास, तो हम 60 दिन 90 दिन जो भी आपको कंफर्टेबल है, जो इंटरनल पॉलिसी आपकी कहती है उसके हिसाब से टाइमलाइन दे। तो ड्रॉ overdraft में भी ये कंडीशन आएगी आएगी। डीप ये अगेन Dropline Overdraft में डिबेटेबल पॉइंट है, आप अपने एंड पे चेक कर लीजिएगा। अगर इसमें लॉजिक क्या है कि अगर आप dropline overdraft working capital purpose के लिए दे रहे हैं और क्लाइंट की किसी भी और जगह पे सीसीओडी वगैरह नहीं चल रही, खाली डीओडी फैसिलिटी, डीएलओडी फैसिलिटी के थ्रू ही वो काम कर रहा है, तो ये कंडीशन आनी चाहिए। पर अगर उसकी सीसी लिमिट उसने साथ में चला रखी है आपके साथ, फिर ये कंडीशन ऑब्वियसली नहीं आएगी यहाँ पे। क्योंकि चर्निंग हमारे पास करनी है तो हम किसी दूसरे बैंक का करंट अकाउंट अलाउ नहीं करेंगे उसको ऑपरेट करना, तो हम उसको बोलेंगे फ्रेश केस में कि भाई इतने दिनों में अपना करंट अकाउंट बंद करा, तो यहाँ पे भी ये कंडीशन रहेगी। और यहाँ पे अगेन वो डिबेटेबल है, क्योंकि अगर वहाँ किसी और जगह अगर Dropline Overdraft जस्ट आपके पास लैब पर्पस के लिए ले रहा है, लैब डिपार्टमेंट में ले रहा है, तो यूजली वो फिर ये कंडीशंस नहीं लगाते, क्योंकि फिर क्लाइंट सीसीओडी किसी और बैंक के साथ या अपने बैंक के साथ ऑपरेट कर रहा होता है, राइट। देन उसके बाद कंडीशन की client limit shall be reduced by rupees इतने पर मंथ ओवर टोटल इतने मंथ्स। अगर आपने Dropline Overdraft 10 साल के लिए दिया है तो टोटल 120 मंथ्स के हिसाब से पर मंथ इतनी इतनी लिमिट रिड्यूस होगी, ये आप कंडीशन लगाएंगे। और क्लाइंट को ये इंश्योर करना पड़ेगा कि limit utilization below the reduced amount of the limit हो, क्योंकि ये Dropline Overdraft फैसिलिटी का स्पेसिफिक फीचर है, तो ये इसी में ये कंडीशन रहेगी और इनमें और इनमें ये कंडीशन हमारे पास नहीं आएगी। ओके, देन क्योंकि हम working capital facilities दे रहे हैं तो प्रोजेक्टेड टर्नओवर पे फैसिलिटीज देते हैं और प्रोजेक्शंस बनाते होते हैं और प्रोजेक्शंस के ऊपर हमारा फोकस रहता है, तो क्लाइंट को हम अंडरटेकिंग लेंगे कि क्लाइंट ने जो हमसे वायदा किया है कि वो इतनी प्रोजेक्शन अचीव करेगा 2024 की, इतनी प्रोजेक्टेड सेल अचीव करेगा, तो क्लाइंट इसके ऊपर हमें अंडरटेकिंग बना के देगा, राइट। तो ये अंडरटेकिंग की कंडीशन हम लगाएंगे तो तीनों फैसिलिटीज के लिए ये कंडीशन एप्लीकेबल रहेगी।
देन उसके बाद लास्ट पॉइंट है कि क्लाइंट टू इंश्योर कि वो इतनी करंट रेशो मेंटेन करेगा during the tenure of the loan with the bank, जितनी देर तक बैंक का लोन चलता रहेगा इतनी करंट रेशो वो यहाँ पे मिनिमम लगा के चलेगा। ये करंट रेशो आपकी 2023 की भी आप लगा सकते हैं, तो अगर 2022 की लगानी है वो भी लगा सकते हैं, पर अगर आपने प्रोजेक्शन के ऊपर अपनी एलिजिबिलिटी बनाई है 24 की प्रोजेक्शन के ऊपर, तो 24 की प्रोजेक्शन में जो आपकी करंट रेशो आ रही है तो वो यहाँ पे आप लगा के चलेंगे। यूजुअली MPBF 2 मेथड जब आप फॉलो करते हैं तो आपको 1.33x की करंट रेशो चाहिए होती है। तो ओडी फैसिलिटी में भी ये कंडीशन रहेगी रहेगी और ड्रॉप लाइन overdraft फैसिलिटी में ये मे बी और मे बी नॉट, अगर ये आपकी सोल फैसिलिटी है working capital के लिए, कोई और फैसिलिटी नहीं ले रखी, तो आप ये कंडीशन डाल सकते हैं। अगर अदरवाइज अवॉइड भी कर दें तब भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं, क्योंकि ड्रॉप लाइन overdraft एक बहुत डिबेटेबल पॉइंट है कि इसको किस तरह से ट्रीट करना चाहिए, अलग अलग बैंक्स अलग अलग तरह से ट्रीट करते हैं। पर ड्रॉप लाइन overdraft में क्योंकि प्रिंसिपल और इंटरेस्ट की प्रिंसिपल की रीपेमेंट तो होती ही है हर महीने, तो हमें इंटरेस्ट कवरेज रेशो और डीएससीआर से तो जरूर मतलब है ही है। तो हम ये बोलेंगे कि इतना आईसीआर, आईसी, आईएससीआर और इतनी डीएससीआर वो मेंटेन करेगा during tenure of the loan, ताकि उसकी रीपेमेंट्स स्मूथ जाती रहें। और ये कंडीशंस इनमें और इनमें लगाना कोई ज़रूरी नहीं है, ना भी लगाएंगे तो चल सकता है। हालांकि मैंने एक आध बैंक देखे हैं जो डीएससीआर को इन फैसिलिटियों में भी ट्रैक करते हैं, जब जबकि मेजोरिटी बैंक नहीं करते, पर कुछ बैंक करते हैं ट्रैक। अगर करते हैं तो ट्रैक लगा दीजिए कंडीशन, राइट। तो ये स्पेसिफिक कंडीशंस हैं जो आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करनी है जब आप प्रपोजल को सैंक्शन कर रहे हो, और सैंक्शन लेटर का ये कंडीशंस आपके पार्ट होनी चाहिए ताकि आपका कंप्लायंस प्रॉपर रहे और आपका बोरोअर भी जो है वो मॉनिटरिंग में पूरा प्रॉपर रहे और उसको भी पता हो कि उसकी क्या कमिटमेंट्स हैं बैंक की तरफ से। कल को अगर वो डिफॉल्ट करेगा तो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं उसने अगर कमिट की होंगी हमें पहले, तो हमारे लिए एक अच्छा केस बनाने में ये हेल्प भी करेंगी, राइट। तो बाकी मैं नेक्स्ट वीडियोस लेके आऊँगा और फैसिलिटीज़ के साथ, उनकी स्पेसिफिक कंडीशंस के साथ। तो thank you very much guys.